Good morning my YouTube family, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। और अभी मॉर्निंग हो चुकी है और मैं जाती हूँ किचन में और उसके बाद मैं किचन में मतलब बिल्कुल साफ़ करके सोती हूँ रात को। और जब हम किचन साफ़ करके सोते हैं ना तो सुबह जब उठ के देखते हैं ना किचन में तो बहुत शांति मिलती है। हमें खुद को ही अच्छा लगता है कि हमारी किचन ना एकदम क्लीन है। वैसे भी हमें साफ़ रखना चाहिए, जैसे कि कहते हैं माता रानी आती हैं रात को।
Good morning my YouTube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं। और आज मॉर्निंग से ही ब्लॉग शुरू हो रहा है मेरा पाँच बजे से और मैं उठ के आ चुकी हूँ और मैंने एक गिलास पानी पी लिया है, कुल्ला वुल्ला करके, और मैंने एक गिलास पानी पी लिया है। और अब मेरे बाकी के काम शुरू होंगे, जो कि आज मॉर्निंग का रूटीन शेयर करूँगी आप लोगों से, क्योंकि ये रूटीन मेरा कभी मतलब हो नहीं पाता सुबह सुबह ना, तो आज मैं वही शेयर करूँगी, क्योंकि अभी प्रांशु स्कूल जाने वाला है तो उसके लिए भी तैयारी करनी है। और बाकी चलिए फिर अपना मॉर्निंग रूटीन शुरू करते हैं सुबह सुबह पाँच बजे से।
और मेरे मॉर्निंग के काम शुरू हो चुके हैं, जो कि ये कल आटा पिस के आया था और ये जब गर्म होता है ना तो इसको बिल्कुल भी मतलब पलटना नहीं चाहिए, क्योंकि कहते हैं ना कि इसमें ना ख़राब होने का डर रहता है, इसमें कीड़े पड़ जाते हैं। तो इस वजह से ना मैं रात को मतलब जब गर्म होता है तो बिल्कुल नहीं पलटती इसको। और सुबह सुबह मैंने कहा इसको पलट देती हूँ, क्योंकि हम उसके बाद में थोड़ा बहुत नीचे गिर ही जाता है, तो उसे करने के बाद में और फिर मैं झाड़ू वाड़ू लगाऊंगी, तो इस वजह से मैं मैंने कहा इसको पहले पलट के रख देती हूँ मैं दोनों में। और हाँ, आटा रखने का ना इसको दबा दबा के रखना चाहिए, उससे क्या है हमारा आटा ख़राब नहीं होता है। मैं तो हमेशा ऐसे ही करती हूँ और मेरा आटा ख़राब नहीं होता है बिल्कुल भी। तो इसको जितना दबा दबा के हम रखेंगे ना और एकदम फूला फूला सा इसको रखने देंगे, हम सोचेंगे ना कि हमारा डब्बा मतलब खाली है तो इसको ऐसे ही रहने दें, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। इसको ना दबा दबा के बिल्कुल भरना चाहिए, तो हमारा आटा जो है ख़राब नहीं होता है। मैं तो ऐसे ही करती हूँ हमेशा। और उसके बाद मैं बर्तन वगैरह क्लीन, मतलब जो मेरे रात के बर्तन होते हैं मैं उनको सेट कर लेती हूँ पहले उठा के, क्योंकि रात में हमारे बर्तन गीले होते हैं और गीले बर्तन मैं कभी नहीं लगाती। सुबह के बर्तन मैं शाम को लगाती हूँ और शाम के बर्तन सुबह को। तो मेरा हमेशा यही रूटीन होता है। और साफ मतलब सफाई करने के बाद मैं बर्तन वगैरह लगाने के बाद मैं फिर थोड़ी सी यहाँ साफ़ सफाई कर देती हूँ। और उसके बाद में मेरे बाकी का काम शुरू होगा, जैसे कि झाड़ू लगाना। क्योंकि जल्दी उठ जाती हूँ ना मैं, तो जब तक कोई उठता तो है नहीं चाय बनाने की, मैं बाद में बनाती हूँ। जैसे कि मैं झाड़ू पोंछा ये सब कर लेती हूँ, उसके बाद में मेरी चाय बनती है। क्योंकि जब सब उठ जाते हैं ना, मम्मी बाबूजी उठ जाते हैं तभी चाय बनाती हूँ, बाकी मैं तब तक काम कर लेती हूँ अपना बाकी का। और अभी प्रांशु जाने वाला है स्कूल, तो उसके लिए मुझे लंच के लिए भी तैयारी करनी है। वैसे मैं सब्ज़ी पराठा ज़्यादातर बनाती हूँ, लेकिन कभी-कभी मैं जैसे ऐसे भी दे देती हूँ, जैसे जवे वगैरह होते हैं, पोहा बना दो या कुछ, लेकिन कभी-कभी देती हूँ मैं ज़्यादातर सब्ज़ी पराठे। तो आज बना रही हूँ मैं जवे, नमकीन जवे, जो कि बहुत टेस्टी लगते हैं और घर पे हम जैसे नाश्ते के उसमें भी खा सकते हैं। और मैं इसीलिए थोड़ा सा ना सुबह को एक्स्ट्रा बना लेती हूँ। तो यहाँ पे ऑयल मेरा गर्म हो चुका है और इसमें डाला है मैंने अजवाइन, अजवाइन और थोड़ा सा जीरा, जो कि अजवाइन डालो ना तो बहुत अच्छे लगते हैं, इनका टेस्ट अलग होता है। और उसके बाद में ये बारीक बारीक मैंने आलू कट किए हुए थे, थोड़ी सी मटर भी डाली हुई है, क्योंकि इनको थोड़ा सा मैं गलाऊंगी पहले, और उसके लिए डाल देती हूँ मैं नमक। तो नमक से थोड़ा सा जल्दी आसानी हो जाती है गलने में। और उसके बाद सभी मसाले भी ऐड कर दूँगी, जैसे हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची, और इन सबको कर लूँगी अच्छे से मिक्स। अपने मसालों को मतलब अच्छे से मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा मैं पानी भी ऐड करूँगी इसमें, क्योंकि पानी से ये आलू जो है ना गल जाएंगे थोड़े से और हमारा मसाला भी नहीं जलेगा। तो थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको ढक के रख दूँगी। बाकी दूसरी तरफ देखो ये सब कट करके रख लूँगी। टमाटर है और एक शिमला मिर्च भी डालूँगी। शिमला मिर्च से ना इन सब चीज़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। वैसे किसी किसी को नहीं पसंद होती, लेकिन मेरे घर में तो पसंद है, तो इस वजह से मैं डाल लेती हूँ। शिमला मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो ये मैंने कट कर लिया, थोड़े से आलू जो है गल चुके हैं। उसके बाद मैंने ये दोनों चीज़ें ऐड कर दी हैं। और अब मैं क्या करूँगी, जवे भी ऐड कर दूँगी इसमें। जैसे पानी डाल के उबाल करके भी डाल सकते हैं और इसमें मिक्स करके भी डाल देते हैं, तो मैं तो ऐसे ही डाल देती हूँ इसमें। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी और उसके बाद इसमें पानी भी ऐड करूँगी। तो थोड़े से ना मैं एक्स्ट्रा बना लेती हूँ सुबह, जैसे कुछ नाश्ता वगैरह होता है ना तो वो इसी में से कर लेते हैं सब लोग, जिसको भी लेना होता है। और मेरा तो हमेशा खाना ही होता है, क्योंकि मेरा वही टाइम हो जाता है काम करते करते खा, खाने का टाइम तक, तो फिर मेरा तो खाना ही होता है। तो लेकिन एक्स्ट्रा बना के रख देती हूँ थोड़ा सा ना, कुछ भी नाश्ता होता है जो भी। तो इसमें मैं पानी भी ऐड कर दूँगी और पानी भी ज़्यादा नहीं डालते इसमें, थोड़ा सा मतलब डूब जाना चाहिए, क्योंकि बहुत जल्दी गल जाते हैं। और इसीलिए मैं पहले ही गला लिए थे मैंने आलू। और अब मेरे ये बन चुके हैं। इधर मैंने चाय भी रख दी है बनने के लिए और बाकी मेरा काम हो भी चुका है। तो देखो कितने अच्छे लग रहे हैं ना ये बनने के बाद में, बहुत टेस्टी से लगते हैं जब वे नाश्ते में बना लो। शाम के टाइम भी थोड़े हल्की फुल्की भूख होती है ना, उस टाइम पर भी बना लो। तो अभी मैंने जवे रख दिए हैं साइड में और अभी मैं दे देती हूँ मम्मी बाबूजी के चाय, क्योंकि वो मम्मी बाबूजी उठ चुके हैं। इतनी देर में मेरा काफ़ी काम हो चुका है ना सब कुछ, जैसे झाड़ू पोछा वो सब मैंने कर लिया और बाकी अब चाय दे देती हूँ, मम्मी बाबूजी को चाय दे देती हूँ और उसके बाद में मैं खुद भी चाय पीती हूँ, क्योंकि बाकी सारा काम मेरा पहले बाद में करती हूँ, मैं पहले चाय पी लेती हूँ मतलब और एक्स्ट्रा काम, बाकी मेरा सब कुछ इधर मैंने लंच भी लगा दिया उसका, क्योंकि ठंडा होने के बाद रखती हूँ, क्योंकि उसमें क्या होता है पानी पानी सा गिरने लगता है, थोड़ा गर्म रख देते हैं तो। और यहाँ पर मैंने चाय वगैरह पी ली है शांति से बैठकर। चाय तो मैं बहुत अच्छे से बैठकर पीती हूँ <laughs> क्योंकि चाय पीते पीते मैं फ़ोन चलाती हूँ, कुछ वीडियो देखती हूँ, जिन बहनों से जुड़ी हुई हूँ मैं उनकी वीडियो भी देखती हूँ सुबह सुबह चाय के टाइम। और जैसे कोई कोई है सुबह सुबह डालती हैं तो उनकी सुबह देखती हूँ, और बाकी जब भी टाइम मिलता है मैं सबकी वीडियो पर जाती हूँ, ऐसा नहीं है, और अपना काम भी करती हूँ। और कभी-कभी तो ऐसा होता है ना किचन में हमारा फ़ोन एक्स्ट्रा रखा हुआ है तो हम चला के भी छोड़ देते हैं, जिनसे हम जुड़े हुए हैं उनकी हमेशा देखती हूँ। लेकिन कुछ बहनें तो ऐसी आती हैं ना, वो कहती हैं हमें मतलब ज्वाइन कर लीजिए, लेकिन वो खुद नहीं करती हैं, वो एक दिन आने के बाद दोबारा फिर आती नहीं है वापस, तो ऐसे ही होता है। और इधर मेरा पता है डस्टिंग वगैरह ये सब कर लूँगी और उसके बाद में लास्ट मुझे, क्योंकि मैं जैसे बिस्तर वगैरह झाड़ती हूँ ना तो थोड़ा सा मुझे ऐसा लगता है कि जैसे किस किसापन रूम में लगता है, तो उसके बाद मेरा दोबारा भी पोंछा लगता है एक बार, एक बार मैं लगा देती हूँ पहले ही, तो ये मेरा थोड़ा दोबारा का पोंछा होता है, क्योंकि मेरे, लेकिन इसमें क्या होता है मुझे ज़्यादा बार बार ऐसा नहीं है कि बार बार मुझे धोना पड़ रहा है या कुछ करना पड़ रहा है, तो इतना नहीं होता फिर, लेकिन एक बार मैं ज़रूर घुमाती हूँ ऐसे <laughs> तो। और वैसे भी थोड़ा सा अच्छा लगता है क्योंकि जो अपने पैर में ही किसकिसापन आए ना तो मुझे खुद को ही नहीं अच्छा लगता, मेरे तो दांत मतलब किसकिसाने लगते हैं, तो इस वजह से मैं एक बार पोंछा ज़रूर लगा देती हूँ इसमें। और वैसे भी हम एक सुबह को साफ़ करते हैं तो फिर तो शाम तक साफ़ ही पड़ा रहता है ना, तो ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि शाम को फिर होता है, फिर झाड़ू पोंछा मेरा शाम को भी होता है। और इधर मैं बातें भी करती जा रही हूँ किसी से। और ये देखिए पोंछा जो है मेरा बहुत अच्छा है, जो कि ये सारे जितने भी बाल वगैरह होते हैं ना इसमें सब एकदम खींच ले जाता है, बिल्कुल एक भी बाल नहीं रह सकता इस पोंछे से, और बहुत अच्छा है। <laughs> कोई मैं इसका रिव्यू नहीं कर रही हूँ, लेकिन मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगता है। और अब मेरी उस कमरे में सफाई हो चुकी है, अब मैं थोड़ा सा इसमें सेट कर देती हूँ कि क्योंकि इसमें पढ़ाई करता है प्रांशु और उसकी सारी बुक वगैरह ना फैली पड़ी छोड़ जाता है, तो वो उसकी सफाई करूँगी। और बाकी जो कपड़े हैं ना जो जैसे धुलने के लिए होते हैं वो भी इसी टाइम में निकाल लेती हूँ सभी कपड़े। और बिस्तर वगैरह ठीक करने के बाद में।
और और ये मैं साड़ी देख रही थी, ये काफ़ी दिनों से ना ऐसे ही रखी हुई थी साइड में, तो ये साड़ी देख रही थी जो कि भाभी ने दी थी ना अभी दौज पे, तो पैंट शर्ट का कपड़ा भी था और ये साड़ी भी थी और ये मेरे ऐसी ही रखी हुई है, क्योंकि ऐसे ही हो जाता है ना हम, क्योंकि इस कमरे में कोई सोता नहीं है तो कुछ रखा है तो रखा ही रह जाता है फिर। और आज मैंने सोचा इसको उठा के रखूँगी, मैं खुद ही देख रही थी, मैंने कहा ये उठाई नहीं है मैंने। और बाकी अब ले जाऊँगी मैं सारे कपड़े, जो कि जितने भी कपड़े होंगे ना मेरे, सब मैं मशीन में डाल दूँगी, क्योंकि ये सब काम ना एक साथ होता रहता है। उधर मेरे कपड़े भी धुल जाएंगे मशीन में और बाकी का।
और अभी मैं कपड़े डाल के आ चुकी हूँ मशीन में, जो कि कपड़े धुल जाएंगे जब तक प्रिया वगैरह नहाएगी ना तब तक कपड़े धुल जाएंगे मेरे। और ये आज मैंने पूरा <laughs> अपना मॉर्निंग का रूटीन शेयर किया, जो कि सुबह से लेकर नौ बजे तक का रूटीन है मेरा। यही होता है। उसके बाद में नहाना वगैरह करने के बाद में फिर हो जाते हैं बाकी किचन वगैरह के काम, लेकिन सुबह का ये काम मेरा रोज़ का है। तो चलिए फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूंगी। आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और जो न्यू चैनल पे आ रहे हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताना, लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलना। तो चलिए फिर बाय बाय।